दोस्तों, आज Drdo की तरफ से अपनी उस मिसाइल का परीक्षण किया गया है जो दुश्मन देशों की शिप को पलक झपकने का भी मौका नहीं देगी। यहाँ पर मैं Drdo द्वारा बनाई गई नेवल एंटीशिप मिसाइल की बात कर रहा हूँ। 18 मई 2022 को भी इस मिसाइल का परीक्षण किया गया था। आज फिर से इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है और इन दोनों ही परीक्षण के दौरान हमारी इस मिसाइल ने शत प्रतिशत एक्यूरेसी के साथ अपने टारगेट को हिट किया है। इस मिसाइल को हेलीकॉप्टर की मदद से दागा जा सकेगा और इस मिसाइल का जब पहला परीक्षण किया गया था उस समय Drdo ने यह देखने की कोशिश की थी कि इस मिसाइल का कंट्रोल सिस्टम ठीक से काम कर रहा है या फिर नहीं और इस मिसाइल का गाइडेड सिस्टम भी सही से काम कर रहा है या फिर नहीं। इस परीक्षण के द्वारा Drdo ये देखना चाहता था कि हमारी मिसाइल हमारी दी हुई कमांड को ठीक से फॉलो करती है या फिर नहीं और क्या हमारी मिसाइल 100% एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट करती है या फिर नहीं। और हमारी इस मिसाइल ने Drdo के इन दोनों ही पैरामीटर को 100% एक्यूरेसी के साथ अचीव किया था। इस मिसाइल को हम उन सभी हेलीकॉप्टर की मदद से दाग सकेंगे जो इस समय टॉर्पीडो को फायर करते हैं। हमारी इस मिसाइल का वेट 300 किलोग्राम होने वाला है और ये मिसाइल अपने साथ में 100 किलोग्राम तक का वॉरहेड लेकर जा सकती है। 2 किलो का वॉरहेड होने की वजह से ये मिसाइल दुश्मन देश की बड़ी से बड़ी शिप को कुछ ही सेकंडों के अंदर पूरी तरीके से मिट्टी में मिला सकती है। इस मिसाइल की रेंज 5 किलोमीटर से 55 किलोमीटर के बीच होने वाली है। इस मिसाइल की स्पीड 0.8 मैक होने वाली है। इस समय हम इस मिसाइल के परीक्षण सी किंग हेलीकॉप्टर की मदद से कर रहे हैं और इस मिसाइल का नाम NASM SR होने वाला है। ये एक शॉर्ट रेंज मिसाइल होगी। Drdo की तरफ से इस मिसाइल के दो अलग-अलग और वर्जन बनाए जा रहे हैं, जिसमें से पहले का नाम NASM MR होगा। ये एक मीडियम रेंज की मिसाइल होगी जिसकी रेंज 300 से 350 किलोमीटर के बीच होगी और इस मिसाइल का इस्तेमाल आने वाले समय में हम अपने पी एट आई पोसाइडन में करेंगे। और इस मिसाइल का जो दूसरा वर्जन बनाया जाएगा उसका नाम NASM LR होगा। ये एक लॉन्ग रेंज की मिसाइल होगी जिसकी रेंज 1500 किलोमीटर के आसपास होगी। और जो ये दूसरी मिसाइल बनाई जा रही है जिसका नाम NASM MR होगा, इस मिसाइल का फैब्रिकेशन भी शुरू हो गया है। फैब्रिकेशन वो प्रोसेस होती है जिसमें इस मिसाइल की टेक्नोलॉजी को पूरी तरीके से बनाकर तैयार कर लिया गया है और इस मिसाइल के कंपोनेंट को भी इकट्ठा कर लिया गया है। बस फिलहाल इस मिसाइल की असेंबली बाकी बची है और आने वाले समय में ये तीनों ही मिसाइल हमारी नौसेना की फ्रंट लाइनर मिसाइल होने वाली है।
और इन तीनों में से अगर एक भी मिसाइल के सामने चाइना की शिप आ गई तो उस शिप का बच पाना लगभग असंभव हो जाएगा, क्योंकि जो ये एंटी शिप मिसाइल होती हैं, भले ही इनकी रेंज कम हो, लेकिन ये अपने साथ में बहुत ही ज्यादा वॉरहेड लेकर जा सकती हैं, जिससे दुश्मन देश के फ्रीगेट डिस्ट्रॉयर का बच पाना लगभग असंभव हो जाता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारे पास कितनी संख्या में ये तीनों ही मिसाइल होनी चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.